हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका ट्यूटर जितेश वाधवानी। और बच्चों आज हम क्या करेंगे इस वीडियो में Ratio And Proportion, ठीक है ना, इसके जो भी तुम्हारे कंसेप्ट्स रहते हैं, ठीक है, कंसेप्ट्स के अलावा जो भी तुम्हारी ट्रिक्स रहती हैं, shortcuts रहते हैं, ये पूरे का पूरा मैं तुम्हें बहुत ही शॉर्ट में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो चलो यार अपन इसे जानते हैं और बिना कुछ टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को जल्दी से दबा दीजिए और इस घंटी को भी बजा दीजिए ताकि आप तक मेरे लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए।
तो बच्चों देखो, अपना टॉपिक जो रहने वाला है वो रहेगा Ratio And Proportion, ठीक है, Ratio And Proportion. तो चलिए अपन पॉइंट वाइज इनकी चीज़ों को समझते हैं, ठीक है, इसमें क्या क्या चीज़ें काम की रहती हैं। सबसे पहली चीज़ बेटा जो तुम्हें पता होनी चाहिए वो होती है Ratio क्या रहता है, है ना। Ratio क्या रहता है? Ratio तुम्हारा रहता है relationship between same type of quantities, ठीक है। What is ratio? Ratio is relationship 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 between similar quantities, ठीक है। सिमिलर क्वांटिटीज के बीच का जो रिलेशन रहता है उसे अपन Ratio कहते हैं, ठीक है, सिमिलर क्वांटिटीज के बीच का रिलेशन। अब इसको तुम समझो, जैसे मान लो किसी ने तुम्हें ए बाई बी का Ratio दिया है तो वो तभी निकलेगा जब दोनों सेम क्वांटिटी में हो, ठीक है। मान लो तुम किसी के मास का Ratio निकाल रहे हो तो दोनों ही मास में होने चाहिए, है ना। अगर हाइट का Ratio निकाल रहे हो तो ऊपर नीचे दोनों जगह हाइट होनी चाहिए, ठीक है। तुम ऐसा नहीं कर सकते कि मास अपॉन हाइट कर दिया, ये तुम्हारा गलत हो जाएगा, ये Ratio नहीं होगा। मास अपॉन मास कर सकते हो, हाइट अपॉन हाइट कर सकते हो, समझ रहे हो ना, तुम समझ गए इस चीज़ को, ठीक है। अगर तुम्हें बोला है मेरे पास चार एप्पल हैं और तीन बनाना है तो इसका Ratio निकालो, ठीक है, तो ये चीज़ नहीं निकल पाएगी क्योंकि एप्पल का Ratio बनाना के साथ नहीं निकल सकता, ठीक है, एप्पल का एप्पल के साथ निकल सकता है। तो इस तरीके से अपन ने ये देख लिया कि Ratio क्या होता है, ठीक है, सिमिलर क्वांटिटीज का कंपैरिजन कहलाता है Ratio, ठीक है। चलो अब अपन क्या करते हैं, अब अपन दूसरी चीज़ की बात करते हैं, है ना। अब अपन बात करते हैं कि Ratio को वैल्यू में कैसे कन्वर्ट करें, ठीक है। Ratio को तुम वैल्यू में किस तरीके से कन्वर्ट करोगे। मानो तुम्हारे पास Ratio दे रखा है A by B equal to two upon seven, ठीक। अब इसका मतलब तुम क्या बोलोगे, वैल्यू क्या निकलेगी, तो इसमें वैल्यू हमेशा हो जाती है टू के, के मान लो, है ना, के टाइम्स मान लो, के दोनों से जगह होगा और दोनों से कट गया होगा, तब जाके ये Ratio बना होगा, ठीक है। तो ए की वैल्यू रही होगी टू के और बी की वैल्यू रही होगी सेवन के, ठीक है। तो ये तुमने देख लिया कि अपन Ratio को वैल्यू में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, के मान लेते हैं ना, के मान लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा दूसरा कॉन्सेप्ट, ठीक है। चलो अब अपन बात करते हैं अपने तीसरे कॉन्सेप्ट की, ठीक है ना। अब अपन बात करते हैं अपने तीसरे कॉन्सेप्ट की। तो बेटा अपना तीसरा कॉन्सेप्ट क्या रहता है, ratio as a part of total value, ratio as a part of total value, ठीक है, पार्ट ऑफ टोटल वैल्यू। तुम राइटिंग पे मत जाना है ना, तुम कंसेप्ट पे जाना, तुम कंसेप्ट पे जाना, ठीक है। मैं तुम्हें मैथ्स पढ़ा रहा हूँ, इंग्लिश नहीं, है ना। Ratio as a part of total value, ठीक है। तो ए बाई बी का Ratio अगर तुम्हें दे रखा है टू अपॉन सेवन, ठीक है, तो मान लो चलो ये Ratio है ना, अब अगर अपने को इसमें एक ही क्वांटिटी निकालनी है, ठीक है, तो अब वो अपन कैसे निकालेंगे देखो, तो उसका तरीका तो मैं शॉर्टकट तो मैं ट्रिक बताता हूँ, ठीक है। अगर तुम्हें किसी ने बोल दिया ए प्लस बी की वैल्यू है यहाँ पे अट्ठारह, है ना, ए प्लस बी की वैल्यू तुम्हें दे दी और ए बी का Ratio दे दिया, ये दो चीज़ें तुम्हें गिवन है, ठीक है। अब तुम्हें क्या करना है, इसका सॉल्यूशन निकालना है। तो अगर ए की वैल्यू निकालनी है वो किस तरीके से निकलेगी, जो ए की क्वांटिटी है, ठीक है, ए की क्वांटिटी को ऊपर लिख दो, अपॉन में इन दोनों का सम, ठीक है, जो Ratio की क्वांटिटीज है उन दोनों का सम, तो ये हो गया टू प्लस सेवन, ठीक है, मल्टीप्लाइड में जो दोनों का सम दे रखा है ए प्लस बी का एटीन, तो ये हो गया एटीन। तो अब इस तरीके से तुम इसको सॉल्व कर लो, सात और दो नौ हो गया, इंटू एटीन हो गया, तो ये टू टाइम्स आ गया और ये फोर हो गया, ठीक है, ए की वैल्यू फोर आ गई, इसी तरीके से बी की निकल जाएगी, है ना। तो देखो ये तो अपन ने क्या किया, अभी नंबर लेके किया है ना, नंबर लेके किया, लेकिन अगर तुम मान लो ये तुम्हें कुछ इस तरीके से दे रखा है कि ए बाई बी बराबर है पी बाई क्यू के, है ना, और ए प्लस बी जो तुम्हें टोटल है वो दे रखा है, ठीक है, और तुमसे बोला है कि इसमें ए कितना होगा, ए बाई बी का Ratio दे दिया और दोनों टोटल कितने हैं वो दे दिया और बोला गया ए कितना होगा, तो तुम ए निकाल दोगे, जो ए की वैल्यू है वो अपॉन में इन दोनों के Ratio का सम पी प्लस क्यू और मल्टीप्लाई कर दोगे तुम टोटल क्वांटिटी से ए प्लस बी से, ठीक है, तो ये तुम्हारा ए निकल जाएगा। अब तुम्हें बी निकालना है तो तुम बी निकाल दोगे, बी का जो पार्ट था वो क्यू अपॉन में इन दोनों का सम पी प्लस क्यू मल्टीप्लाइड में टोटल ए प्लस बी की क्वांटिटी, ठीक, तो इस तरीके से तुम्हारा ये बी की क्वांटिटी निकल जाएगी, ठीक है। तो अपन ने देख लिया ratio as a part of total value, है ना, अगर अपने को Ratio पता है और टोटल वैल्यू पता है, ठीक है, तो अपन इंडिविजुअल वैल्यूज निकाल सकते हैं। चलो ये चीज़ तुम सीख गए ना, ये चीज़ तुम सीख गए। अब अपन आगे चलते हैं चौथे कंसेप्ट पे, ठीक है। मान लो ये तुम्हारा क्वेश्चन है, तुम्हें एक्स बाय वाई की वैल्यू दे रखी है सेवन बाय फाइव, ठीक है, और तुम्हें क्या निकालना है, five x minus two y divided by three x plus two y, ठीक, ये तुम्हें निकालना है और ये तुम्हें दे रखा है। तो तुम इसे कैसे सॉल्व करोगे, पहले तुम Ratio को वैल्यू में कन्वर्ट कर लोगे, एक्स को तुम बोल दोगे सेवन के और वाई को बोल दोगे फाइव के, ठीक। अब इन दोनों वैल्यूज को उठा के यहाँ पे पटक दोगे तो तुम्हारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, है ना। एक्स को सेवन का रखो यहाँ पे तो ये आ जाएगा थर्टी फाइव के, माइनस वाई को फाइव के रखो तो ये आ जाएगा टेन के डिवाइडेड बाय यहाँ पे सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन के प्लस टेन के, ठीक। तो के तो हर जगह से कैंसिल हो जाएगा ऊपर नीचे से, है ना। थर्टी फाइव माइनस टेन हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, डिवाइडेड में ट्वेंटी वन प्लस टेन हो जाएगा थर्टी वन, तो इसका आंसर आ जाएगा twenty five by thirty one, ठीक। तो ये क्वेश्चन रहता है, बहुत सिंपल टाइप के क्वेश्चन आएंगे, जो भी तुम्हें बताया उस तरीके से तुम कर लोगे, है ना। अब अपन बात करते हैं चौथे पॉइंट की। चौथा पॉइंट तुम्हारा रहेगा टाइप्स ऑफ Ratio, ठीक है। तुम्हारे पास कई बार क्या रहता है, डिफरेंट टाइप्स के Ratio दे रखे रहते हैं और उनसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो अगर तुम्हें ए बाय बी दे रखा है, ए बाय बी तुम्हें पता है पी अपॉन क्यू है, है ना। तो डिफरेंट टाइप्स के जो रेशियोज रहते हैं वो कौन से रहते हैं, तुमसे बोल सकता है कि डुप्लीकेट Ratio बताओ, डुप्लीकेट, ठीक है, डुप्लीकेट बताओ, ट्रिप्लीकेट बताओ, ट्रिप्लिकेट Ratio बता दो, सब डुप्लीकेट Ratio बता दो, ठीक है, सब डुप्लीकेट Ratio बता दो और सब ट्रिप्लिकेट Ratio बता दो, ठीक, सब ट्रिप्लिकेट Ratio बता दो, है ना। ये सब रेशियोज के टाइप है, Ratio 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 ratio, ठीक। ये चारों तुम कैसे निकालोगे, देखो डुप्लीकेट Ratio का मतलब क्या रहता है, इसका स्क्वायर कर देने का, P square upon Q square, तो ये निकल गया डुप्लीकेट। ट्रिप्लिकेट Ratio का मतलब क्या रहता है, इसका क्यूब कर देने का, P cube upon Q cube, ठीक है। सब डुप्लीकेट Ratio का मतलब क्या रहता है, इसका अंडर रूट ले लेने का, under root P upon under root Q, ठीक। सब ट्रिप्लिकेट का मतलब क्या है, इस चीज का क्यूब रूट ले लेने का, cube root of P upon cube root of Q, ठीक। तो इस तरीके से ये चारों की चारों चीजें तुम टाइप्स ऑफ रेशियोज में निकाल सकते हो, है ना। डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा तुम्हें कि डुप्लीकेट बता दो, ट्रिप्लिकेट बता दो, सब डुप्लीकेट बता दो, सब ट्रिप्लिकेट बता दो, ठीक। तो ये हो गया तुम्हारा चौथा कंसेप्ट। चलो अब अपन आगे चलते हैं ना, अब अपन आगे चलते हैं, ठीक है। Proportion समझ लेते हैं, Proportion क्या होता है, P R O P O R T I O N proportion, ठीक है। When two ratios are equal then it is known as proportion. जब दो रेशियोज बराबर होते हैं, when two ratios are equal, ठीक है, तब वो कहलाता है Proportion, है ना। जैसे कि देखो ए बाई बी अगर तुम्हारा बराबर है सी बाई डी के, तो अपन बोल सकते हैं कि ये Proportion में है। और इसको एक और तरीके से डिनोट किया जाता है, जो तुम इसकी दूसरी शक्ल देखोगे वो ये रहती है A is to B is to C is to D, ठीक। तो ये जो सिंबल है ये बता रहा होता है कि ये दोनों बराबर है, है ना, और ये जो सिंबल है ये बराबर बता रहा होता है डिवाइड का, ठीक है। तो चलो ये चीज़ तुम्हारी हो जाती है Proportion, ठीक है। अब Proportion में एक और चीज़ निकल करके आती है continuous proportion, C O N T I N O U S proportion, ठीक है। कंटिन्यूअस Proportion क्या रहता है, जब एक चीज़ रिपीट हो रही हो, कंटिन्यूअस हो, जैसे ए बाई बी बराबर बी बाई सी बराबर सी बाई डी, समझ रहे हो ना तुम, समझ रहे हो, तुम समझ रहे हो इस चीज़ को, है ना, कि जो बी इधर था वो इधर भी आ गया, सी इधर था इधर भी आ गया, डी इधर था इधर भी आ गया। तो इस तरीके से चीज़ें अगर कंटिन्यूअस में चल रही हैं तो वो कहलाती है तुम्हारी कंटिन्यूअस Proportion, ठीक। तो ये हो जाएगी तुम्हारी कंटिन्यूअस Proportion, ठीक। तो ये हो गया तुम्हारा पांचवा कॉन्सेप्ट। चलो अब अपन आगे चलते हैं ना, अब अपन आगे चलते हैं, छठे कॉन्सेप्ट और ट्रिक की बात करते हैं, ठीक है। देखो इसमें क्या रहता है, प्रॉपर्टीज ऑफ Proportion रहती है, properties of proportion, P R O P E R T I E S, ठीक है, प्रॉपर्टीज ऑफ Proportion, ठीक। देखो अगर तुम्हें एक Proportion दे रखा है ए बाई बी बराबर सी बाई डी, है ना, तो तुम्हें कई सारी चीजें इसमें से वो पूछ सकता है, जो कि वो रहती हैं तुम्हारी इन्वर्टेंडो, ठीक, ऑल्टरनेंडो, इन्वर्टेंडो, ऑल्टरनेंडो, कंपोनेंडो, और चौथी रहती है डिविडेंडो, और पांचवी रहती है कंपोनेंटो एंड डिविडेंडो, ठीक है, कंपोनेंटो एंड डिविडेंडो। ये सब चीज़ें तुम्हें निकालने को बोलेगा तो तुम कैसे निकालोगे, ये सब चीज़ें अगर तुमसे निकालने को बोलेगा तो तुम कैसे निकालोगे। देखो इन्वर्टेंडो, इन्वर्टेंडो में तुम्हें क्या करना है, इन्वर्ट कर देना है, ये इधर चला जाएगा और ये इधर आ जाएगा, दोनों इन्वर्ट हो जाएंगे, तो ये बी बाई ए बन जाएगा और ये बन जाएगा डी बाई सी, तो ये निकल गया इन्वर्टेंडो, ठीक। ऑल्टरनेंडो में क्या करोगे, इन दोनों को चेंज कर दोगे, बी उधर चला जाएगा, सी इधर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा तुम्हारा ए अपॉन सी बराबर बी उधर चला गया बी अपॉन डी, ठीक। कॉम्पोनेंडो में क्या करोगे, बेस को सेम रहने दोगे, यहाँ का बेस बी है, यहाँ का बेस डी है, ऊपर ऐड कर दोगे, है ना, इन दोनों को ऐड कर दोगे, यहाँ पे सी और डी ऐड हो जाएंगे, ठीक। डिविडेंडो में क्या करोगे, बेस को सेम रहने दोगे, बेस को सेम रहने दोगे, ऊपर सब्सट्रैक्ट कर दोगे, है ना, ए माइनस बी इधर हो जाएगा सी माइनस डी, ठीक। कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो में क्या करोगे, इन दोनों को डिवाइड कर दोगे, इन दोनों को तुम डिवाइड कर दोगे, तो ये तो कैंसिल हो जाएगा बेस, तुम्हारा क्या बचेगा, A plus B upon A minus B, ठीक, बराबर C plus D upon C minus D. तो ये पांच चीज़ें रहती हैं यार तुम्हारी, तुम इसे याद कर लो, है ना, तुम इसका स्नैपशॉट ले लो और इसे याद कर लो। इन्वर्टेंडो क्या रहता है, अल्टरनेंडो क्या रहता है, कॉम्पोनेंडो, डिविडेंडो, कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो, ठीक। चलो ये चीज़ भी तुम समझ गए। अब अपन आगे चलते हैं ना, अब अपन आगे चलते हैं और सातवें कंसेप्ट की बात करते हैं, ठीक है। देखो सातवां कंसेप्ट तुम्हारा रहता है कि कुछ टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, स्पेसिफिक टाइप के क्वेश्चन। वो ये रहते हैं कि अगर तुम्हें ए बाई बी का Ratio पता है, मान लो टू इस टू थ्री, और तुम्हें बी बाई सी का Ratio पता है, मान लो फोर इस टू सेवन, ठीक है, और किसी ने तुमसे बोला A is to B is to C का Ratio निकाल दो, तो तुम कैसे करोगे। देखो इस टाइप के क्वेश्चन को तुम बेसिकली कैसे करोगे कि बी इधर थ्री है इधर फोर है, तो सेम बनाना है, तो अपन क्या करेंगे, यहाँ पे फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है ना, two by four into three by four, और यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बी बाई सी हो जाएगा four into three divided by seven into three, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी एट अपॉन ट्वेल्व, ठीक है, और यहाँ पे वैल्यू कितनी आ जाएगी ट्वेल्व अपॉन सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। तो इस तरीके से तुमने क्या किया, बी को सेम बना लिया, है ना, यहाँ भी बी अब ट्वेल्व हो गया, यहाँ भी बी अब ट्वेल्व हो गया, तो बस तुम इसको लिख दो Ratio को, ए बी सी कितना हो गया, ए यहाँ पे एट है, बी तुमने ट्वेल्व बना लिया, सी ट्वेंटी वन है, तो ये इसका आंसर हो गया, ठीक। तो ये तो भाई लंबा तरीका है, मैं तुम्हें शॉर्टकट बताता हूँ, है ना, ये तो लंबा तरीका है। अब देखो शॉर्टकट क्या रहने वाला है इस चीज़ का, यहाँ पे देखो तुम शॉर्टकट तो मैं यहाँ पे बताता हूँ, है ना, शॉर्टकट, इसका शॉर्टकट ये रहेगा कि सबसे पहले तुम ए बाई बी लिख दो, ठीक, और यहाँ पे तुम लिख दो बी बाई सी, है ना। अब तुम्हें क्या निकालना है, ए बी सी, तो जो ए इंटू बी है वो यहाँ पे आएगा, ए इंटू बी यहाँ पे आएगा, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे बीच में आ जाएगा बी स्क्वायर और इन दोनों का मल्टीप्लाई, और यहाँ पे आ जाएगा बी इंटू सी। समझे तुम, समझे नहीं समझे? चलो तुम्हें समझाता हूँ। यहाँ पे देखो ए बाई बी लिखना है, बी बाई सी लिखना है, ए बाई बी कितना है टू बाई थ्री, तो यहाँ पे लिख दिया two by three, B by C कितना है फोर बाई सेवन, फिर तुमने यहाँ पे लिख दिया फोर बाई सेवन, ठीक। अब मैंने क्या बोला, this into this यहाँ पे आएगा, मतलब फोर इंटू टू एट यहाँ पे आएगा, बीच में क्या आएगा this into this, four three ज़ा ट्वेल्व, यहाँ पे क्या आएगा this into this, seven three ज़ा ट्वेंटी वन। तो क्या ये इसके बराबर दिख गया, चमक गया ना, तो मैं चमक गया, ठीक है। तो मैं बस सीधा मल्टीप्लाई कर देना, इन दोनों को इधर, इन दोनों का इधर, इन दोनों का इधर, ठीक। ये सब तुम्हें रामायण नहीं करनी, सीधा का सीधा तुम महाभारत कर दो, ठीक है। चलो अब ये तो हो गया तुम्हारे जब दो Ratio दे रखे हैं, जब तीन दे रखे हैं तब तुम क्या करोगे, है ना। जब तुम्हें तीन दे रखे हैं, मान लो तुम्हें ए बाई बी दे रखा है वन by three, B by C दे रखा है टू बाई फाइव और सी बाई डी दे रखा है थ्री बाई सेवन, ठीक। तब तुम कैसे निकालोगे ए बी सी डी, इसकी तो मैं शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ, क्योंकि तुम अगर वैसे करने जाओगे तो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। इसकी शॉर्ट ट्रिक देखो, शॉर्ट ट्रिक ये रहेगी, ए बाई बी इधर लिखो, बी बाय सी इधर लिखो, सी बाय डी इधर लिखो, ठीक। अब तुम्हें क्या निकालना है, ए बी सी डी निकालना है, तो इनको मल्टीप्लाई कर दो ए बी सी को, है ना, तो A into B into C, ये तुम्हारी आ जाएगी पहली वैल्यू, ठीक है। आखिरी वैल्यू तुम्हारी आएगी, इनको मल्टीप्लाई कर दो बी सी डी, तो B into C into D, ठीक, बीच की दो वैल्यू बच गई। अब देखो दिस इंटू दिस मतलब B into B into C, तो ये हो गया तुम्हारा बी स्क्वायर इंटू सी, ठीक, तो ये आ गई तुम्हारी दूसरी वैल्यू। तीसरी वैल्यू कैसे आएगी, C into C into B, C square into B, बस खेल खत्म, खेल खत्म, है ना। तुम इसको इस फॉर्म में लिख दो, one is to three, two is to five, three is to seven, ठीक। तुम पहली वैल्यू कैसे निकालोगे, इन तीनों को मल्टीप्लाई करके, आखिरी वैल्यू कैसे निकालोगे, इन सबको मल्टीप्लाई करके, दूसरी वैल्यू कैसे निकालोगे, this into this, three into, फिर तीसरी वैल्यू इससे करके, समझ गए तो मैं ना, समझ गए, ठीक है। तो बस भाई इतना ही रहता है, बस इतना ही रहता है ना। Ratio और Proportion, Ratio और Proportion का कोई भी क्वेश्चन आ जाए, ये जो मैंने तुम्हें ट्रिक्स बताई हैं तुम उससे कर ले जाओगे अब, ठीक है, तुम उससे कर ले जाओगे। कोई भी क्वेश्चन उठाओ और इन ट्रिक्स को लगाओ, तुम्हारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो चलो यार, उम्मीद करता हूँ तुम्हें सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, है ना। तुम्हें वीडियो भी अच्छा लगा होगा, ठीक है। अगर ये अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ। और तुमने अगर अभी तक भी मेरे यूट्यूब चैनल NEER ACADEMY को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके उसे सब्सक्राइब जरूर कर देना यार। चलिए दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जो भी करना चाहते हैं ना दिल खोल के करिए यार, क्योंकि ये ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा। चलिए बाय।